Welcome back to India का नया मैदान। मैं अक्षय आपका इस वीडियो में फिर से एक बार तहे दिल से स्वागत करता हूँ। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं ऑस्ट्रेलियन T20 लीग के थर्टी फिफ्थ मैच की, जो कि होने वाला है स्कॉचर्स और हीट के बीच में। हम इस वीडियो में अपने तरफ से पूरी कोशिश करेंगे कि आपको ये होने वाले मैच का इन डेप्थ एनालिसिस प्रोवाइड करा सके, ताकि एक आप एक अच्छी टीम बनाकर विनिंग कर सके। हम इस वीडियो पे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे फोकस करने वाले हैं, जैसे कि दोनों टीम से की प्लेयर्स कौन से होंगे, दोनों टीम से पॉसिबल playing11 क्या होंगे, ये मैच किस वेन्यू पे होने वाला है, उस वेन्यू का Pitch report क्या कहता है, दोनों टीम्स के पास रिकॉर्ड्स क्या कहते दोनों टीम्स के पास रिकॉर्ड क्या कहते हैं। तो इस तरीके से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्टर्स पे हम लोग आज ध्यान देने वाला है, ध्यान देने वाले हैं। तो आप सब लोगों से रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें एंड हमारे साथ एंड तक बने रहे। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे हमारे ऑस्ट्रेलियन T20 लीग के थर्टी थर्टी थर्ड मैच के गिव अवे की, जो हमने आपके लिए प्लान किया था। थर्टी थर्ड मैच के गिव अवे गिव अवे में हमें आपके बहुत सारे रिस्पॉन्स मिले, हमें बहुत सारे कमेंट्स भी मिले, बहुत यूजर्स ने आंसर्स भी दिए, लेकिन उसमें से एक ही यूज़र ऐसा था जिसने हमारे कंडीशन को ध्यान में रखते हुए सही आंसर दिया है, एंड वो यूज़र है हर्ष कुमार। तो हर्ष कुमार, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ जाइए अपने कमेंट को वापस चेक कीजिए, क्योंकि हमारी टीम आपसे उसी कमेंट के थ्रू आपको फर्दर प्रोसेस के इंस्ट्रक्शन देगी। तो प्लीज़ जाइए और कमेंट देखिए। हमने आपके लिए इस वीडियो में भी एक गिव अवे प्लान किया हुआ है। इस गिव अवे में हम आपसे एक क्वेश्चन पूछने वाले हैं एंड हम इस वीडियो में इस गिव अवे के हम लोग दो विनर डिक्लेयर करने वाले हैं। तो आपसे फिर से एक बार रिक्वेस्ट है कि वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना कीजिए, वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें एंड एंड तक वीडियो को प्रॉम्प्टली देखते रहें। तो अब देखते हैं मैच का एनालिसिस। सबसे पहले हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि ये मैच कहाँ होने वाला है और वहाँ का Pitch report क्या कहता है। तो अगर मैच वेन्यू की बात करें एंड डेट की बात करें तो ये जो स्कॉचर्स एंड हीट के बीच का मैच है ये होने वाला है थर्टीन जनवरी को सुबह दस बज के पैंतालीस मिनट पे ऑप्टस स्टेडियम में, जो है पर्थ में। अब नाम से ही पता चलता है कि ये जो स्टेडियम है ये उसको पर्थ का होने वाला है होम ग्राउंड। तो एक home ground advantage already Perth को यहाँ से मिल चुका है। ठीक है, अगर इस स्टेडियम की बात करें तो ये ऑस्ट्रेलिया का one of the largest stadium भी है एंड आइकॉनिक स्टेडियम भी है, जिसकी कैपेसिटी थर्टी सिक्सटी वन थाउजेंड की कैपेसिटी है। अगर हम लोग इस स्टेडियम के साइड बाउंड्रीज की बात करें तो इसकी साइड बाउंड्रीज जो है वो सत्तर से अस्सी मीटर की है। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि इस स्टेडियम की साइड बाउंड्रीज काफ़ी बड़ी है, तो कहीं ना कहीं जो हमारे प्लेयर्स होंगे वो यहाँ पे बड़े हिट करने में थोड़ा स्ट्रगल करते हुए दिखेंगे। अगर इस वेन्यू की Pitch report की बात करें तो यहाँ की पिच जो है एक बाउंसी पिच है, जिसके वजह से यहाँ पे पेसर्स को काफ़ी अच्छी मदद मिलने वाली है। बिगिनिंग से ही पेसर्स को अच्छे खासी स्विंग मिलने वाली है। अगर हम लोग पहले छः सात ओवर की बात करें तो पहले छः सात ओवर में यहाँ पे बैट्समैन को थोड़ी मदद मिलेगी पिच से, जहाँ पे वो थोड़े रन स्कोर कर सकेंगे, लेकिन जैसे जैसे ये पिच आगे जाएगा यहाँ से पूरी मदद जो है वो बॉलर्स को मिलने वाली है।
अगर हम लोग टॉस या कंडीशंस की बात करें तो यहाँ पे टॉस ऐसा कुछ ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले करने वाला नहीं है, क्योंकि 40-50 ओवर इस पिच से आराम से बॉलर्स को मदद मिलने वाली है। तो ये जो मैच होने वाला है, ये एक बॉलर डोमिनेटिंग मैच हम लोग देख सकेंगे। अगर हम लोग इस पिच और वेन्यू की बात कर ही रहे हैं तो चलिए इस वेन्यू के रिकॉर्ड्स भी देख लेते हैं। तो ये वेन्यू पे ओवरऑल 33 टी ट्वेंटी मैचेस खेली गई है, जिसमें से 17 मैचेस उन टीमों ने जीता है जिन्होंने सबसे पहले बैटिंग की है एंड 16 मैचेस टीमों ने चेस करते हुए जीती है। अगर हम इस वेन्यू के एवरेज स्कोर की बात करें तो अगर कोई टीम यहाँ पे पहले बैटिंग करती है तो फर्स्ट इनिंग एवरेज स्कोर जो है वो 170 के आसपास का देखा जाता है। कभी कभी कंडीशंस कुछ अलग होने की वजह से यहाँ पे आपको ये स्कोर आगे पीछे होता हुआ दिखेगा, बट जो स्टैंडर्ड एवरेज स्कोर जो हमने रिसेंटली देखा हुआ है या हमारे एनालिसिस के थ्रू निकला हुआ है, वो जो है वो है 170 के आसपास का average score for the first inning. अगर हम लोग इसी पिच पे, इसी स्टेडियम में अगर हम लोग हाईएस्ट एंड लोएस्ट स्कोर की बात करें तो हाईएस्ट जो स्कोर है यहाँ पे वो स्कॉर्चर्स का ही है जो 213 रन का है, और लोएस्ट स्कोर जो है वो भी स्कॉर्चर्स का ही है जो 79 रन का है। अब अगर हम लोग दोनों टीम्स के इस वेन्यू पे रिकॉर्ड की बात करें तो इस पर्टिकुलर वेन्यू पे मतलब पर्थ में, ऑप्टस पे दोनों टीमों ने टोटल पाँच मैचेस खेली है, जिसमें से जो चार मैचेस है वो स्कॉचर्स ने जीती है एंड एक मैचेस हीट ने जीती है। हमने कहा था होम ग्राउंड का एडवांटेज टीमों को मिलता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे रिजल्ट्स आपके सामने है, राइट। तो चार मैचेस स्कॉचर्स ने जीती है, एक होम ग्राउंड का एडवांटेज थोड़ा मिलता है टीमों को। इस रिजल्ट को, इस रिकॉर्ड को देखते हुए तो ऐसा लगता है कि अगर ऑप्टस पे या पर्थ पे बात करें तो स्कॉचर्स का पलड़ा भारी है। तो ये है इन दोनों टीम्स का इस पर्टिकुलर वेन्यू पे रिकॉर्ड। आगे बढ़ते हुए हम लोग बात करेंगे कि इन दोनों टीम्स के ओवरऑल रिकॉर्ड की, तो इन दोनों टीम्स के बीच में टोटल 22 मैचेस खेली गई है, जिसमें से 14 मैचेस स्कॉचर्स ने जीती है एंड 8 मैचेस हीट ने जीती है। तो चाहे स्टेडियम की बात करूँ या ओवरऑल हिस्ट्री की बात करूँ, हीट के आगे स्कॉचर्स का परफॉर्मेंस हमेशा अच्छा ही रहा है, डोमिनेटिंग ही रहा है एंड स्कॉचर्स का पलड़ा जो है कहीं ना कहीं हमें हीट के आगे भारी दिखता है। अगर हम लोग ऑप्टस पे पिछले कुछ मैचेस की बात करें तो पिछले कुछ मैचेस के जो रिजल्ट्स है वो कुछ ऐसे रहे हैं कि स्कॉचर्स ने 42 रन से मैच जीता हुआ है, फिर स्कॉचर्स ने अगेन 13 रन से मैच जीता हुआ है, देन अगेन स्कॉचर्स ने 9 विकेट से मैच जीता हुआ है, स्कॉचर्स ने 5 विकेट से मैच जीता हुआ है, स्कॉचर्स ने 7 विकेट से मैच जीता हुआ है। तो ये स्टेडियम के, ये स्टेडियम पे स्कॉचर्स का बोलबाला हमेशा से रहा है और शायद से क्या पता हमें ये मैच में भी स्कॉचर्स का बोलबाला इस स्टेडियम पे देखने को मिलेगा। इस अगर रिकॉर्ड को हम लोग ध्यान से देखें तो यहाँ पे जैसा हमने कहा था कि टॉस यहाँ पे इतना ज़्यादा क्रूशियल रोल प्ले नहीं करता, तो चाहे आप पहले बैटिंग करें या बॉलिंग करें उतना ज़्यादा यहाँ पे इफेक्ट नहीं करता है। जो टीम अच्छा परफॉर्म करेगी, जो टीम उस पर्टिकुलर डे के कंडीशंस को समझ के अपने इनिंग को प्लान करेगी, अपने पूरे मैच को प्लान करेगी, वही टीम इस मैच को वही दिन उस दिन अपनी बाजी मार सकती है।
अब अगर हम लोग दोनों टीम के पास परफॉर्मेंसेस की बात करें तो जो हीट है उनका कुछ इस तरीके से स्कोर है, जो हम लोग बोल सकते हैं कि रिसेंट फॉर्म इनका कुछ इस तरीके से चलता आ रहा है कि पांचवा मैच वो लोग जीते हैं, फिर उनका जो चौथा मैच है वो अबेंडेंट हुआ है जिसका कोई रिजल्ट नहीं निकला है। उसके बाद तीसरा मैच विन, चौथा मैच विन और पांचवा मैच भी विन। तो इनके पास एक विनिंग विनिंग मोमेंटम है, हीट वालों के पास एक अच्छा खासा विनिंग मोमेंटम है, जो इस विनिंग मोमेंटम को जो हमारा मैच होने वाला है कल उसमें वो यूज़ करते हुए दिखेंगे। वही अगर स्कॉचर्स की बात करें तो स्कॉचर्स का पांचवा पांचवा मैच जो था वो विन था, चौथा मैच विन, फिर तीसरा मैच वो हारे थे, देन उसके बाद चौथा मैच विन और पिछला वाला मैच वो लूज कर गए। तो जहां एक तरफ हीट के पास विनिंग मोमेंटम है तो वही स्कॉचर्स के पास होम ग्राउंड का एडवांटेज है। अब ये देखना बहुत ही मज़ेदार होने वाला है कि अब ये दोनों टीम में से कौन सा टीम पर्थ में अपना झंडा गाड़ने वाली है। अगर आगे बढ़े तो आगे भी हम लोग बात करने वाले हैं दोनों टीम्स के पॉसिबल playing11 की। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे स्कॉचर्स की। तो स्कॉचर्स से पॉसिबल playing11 में हमें दिखने वाले हैं Crawley, Whiteman, Hardy, English, Evans, Connolly, Agar, Richardson, Mackenzie, Behrendorff and Morris. वही अगर हम लोग हीट की बात करें तो हीट के playing11 में हम लोग देख सकेंगे उस्मान ख्वाजा, जिनका रिसेंटली अभी कमबैक हुआ है टीम में, then Munro, Labuschagne, Renshaw, Billings, Walter, Bartlett, Nazar, Johnson, Swepson and Kuhnemann. तो ये है दोनों टीम के पॉसिबल playing11 एंड यही 11 के साथ हम देख सकेंगे कि टीम अपना कल का मैच खेलेगी। अब चलते हैं हमारे वीडियो के सबसे इंपॉर्टेंट सेगमेंट की तरफ, जो कि होने वाला है दोनों टीम से की प्लेयर्स। अब ये की प्लेयर्स वो होंगे जिन जिन्हें आप अपने फैंटेसी टीम में भी शामिल कर सकेंगे। तो जो हमें लगता है कि ये इंपॉर्टेंट प्लेयर और एक की फैक्टर कल के होने वाले मैच में हो सकते हैं वो है Usman Khawaja, Colin Munro, Sam Billings, Nasser, Swepson, sorry Swepson, Crawley, Hardy, English, Agar, Richardson and Connolly. तो ये हमने शॉर्टलिस्ट किए हुए की प्लेयर है। अगर आपको लगता है कि ये की प्लेयर सही है एंड ये कल की मैच में की फैक्टर बन सकते हैं तो आप इन की प्लेयर्स को अपने फैंटेसी टीम में ज़रूर शामिल करें। ये आपको अच्छे फैंटेसी पॉइंट्स कमा कर देंगे एंड फैंटेसी लीग में टॉप रैंक अचीव करने में हेल्प करेंगे। तो ये था हमारा आज का ओवरऑल एनालिसिस वीडियो। अब इन्हें इसी के साथ आता है हमारे आज के मैच की गिव अवे का सवाल। आपको हमें बताना है कि कौन सा बॉलर सबसे ज़्यादा विकेट्स लेगा। अब जो भी यूज़र सबसे पहले हमारे पूछे गए सवाल का हमारे वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट करेगा वो इस गिव अवे का विनर कहलाया जाएगा। हम इस वीडियो में टोटल दो विनर सेलेक्ट करने वाले हैं एंड दोनों विनर्स को उनके PlayerzPot वैलेट में hundred rupees real cash credit किया जाएगा। आप सभी से एक रिक्वेस्ट है कि एक बार आपने हमारे वीडियो पे कमेंट कर दिया तो इस वीडियो को, उस कमेंट को बिल्कुल भी एडिट ना करें। एडिट किए हुए कमेंट को हम इस गिव अवे में पार्टिसिपेशन अलाउ नहीं करेंगे। अगर थोड़ी बहुत स्पेलिंग मिस्टेक होती है तो वो हम लोग कंसिडर कर लेंगे, वो हम लोग अंडरस्टूड कर लेंगे, बट एक बार आपने कमेंट कर दिया तो उस कमेंट को वापस से एडिट ना करें।
एक और चीज़ है जो मैं आप लोगों से कहना चाहूँगा कि हमारे जो प्रीवियस गिव अवे हमने प्लान किए थे, उसमें हमने कई सारे विनर्स शॉर्टलिस्ट किए, कई सारे विनर्स ने उन्होंने अपने गिव अवे के जो अवार्ड्स थे वो भी क्लेम किए। लेकिन अभी भी कुछ विनर्स ऐसे हैं जिन्होंने अपने रिवॉर्ड्स क्लेम नहीं किए हैं। तो उन विनर्स से रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ जाइए, अपने कमेंट्स चेक कीजिए, क्योंकि वहाँ पे हमारे टीम ने सारा प्रोसेस दिया हुआ है कि आप अपने रिवॉर्ड कैसे क्लेम कर सकते हैं। तो जल्दी जाइए और अपने रिवॉर्ड क्लेम क्लेम कीजिए। तो ये था हीट और स्कॉचर्स के बीच होने वाले मैच का एनालिसिस। अगर आपको लगता है कि ये एनालिसिस आपके लिए हेल्पफुल है तो इस वीडियो को लाइक करें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। हम आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय। हो गया।